हेलो दस्तों स्वागत करते हैं इंडियन हैचिरी में तो दस्तों आज जो हमारे वीडियो आई है मुर्जयों की काले और चोकलेटे रंग के पतले लैटरिंग होती है इसका कारण क्या होता है और इसका किस तरह से इलाज कर सकते हैं इस बार में बताएंगे हम अपने 15 साल के एक्सपीरियंस के साथ डाक्टर संजीर कुमार प्रिष्ण कन्हिया नारायन और सरवन मंडल आपके पुल्ट्री फार्म में बर्ड्स पालन से लेकर उनके बीमारियों इलास करने में सहायता करेंगे अपनी समस्या हमें वाटसप पर भेजे हमारा वाटसप हमारे साथ चुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास के बैल आइपॉन को भी बजाते हैं तो दोस्तों जब आप देखें कि आपकी मुर्गियां काले चोकलेटी कलर की पतली लाट्रिंग करने लग गया है तो आपको समझ लेना चाहिए कि आपक करने में थोड़ी असमर्थ हो जाती है तब यह समस्या देखने को मिलती है तो इस कंडिशन में सबसे पहले तो आपको अपने मुर्गों को लिवर टोनिक चलाना होता है लगातार आप उन्हें साथ से आठ दिन तक लिवर टोनिक चलाएं ताकि उनका जो लिवर है वह स्ट घृची तो यह टब्लकिंद कर देनी नहीं है लेकिन आपको लिवट रोनिक है कम से कम सास ओ से आठ दिन तक र्यगुलर चलाना होता है जो आपको पहले की लिवर कंजोल हो चुका है और लेह टोनिक देने से मुर्गिया अच्छी लगए होगी अगर आपने चानल सब्सक्राइब नहीं कि अभी तक तो सब्सक्राइब कर लिएगे वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलेगा मुर्गियों के जानकरी और भी दर्शत चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं इंजिनहाची.com पर वहां पर आपको पीडियों के साथ सारी मुर् कर लाइके ठीडियों के साथ साथ सेया है तर आ कुछाब को फिल्सक्राइब के विल्सक्राइब कर दो एको एक हैं नहीं करता है।